प्लिए चुलियर श्टूटन आपका स्वागत है कमेしट्री के एक बेरी इंपॉर्टन वीडियो में तो इस तूटन श्टूटन इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टन कूश्चण बताऊँगा जो कि हाईलो एलकें तथा हाईलो एरीन चैप्टर से लिया गया है तो देखिए कुश्चन क्या है स्टूडेंट कि क्लोरो फार्म जिसे हम ट्राई क्लोरो मेथेन भी कह सकते हैं इसका फार्मूला होता है CH-CL3 को गहरे रंगीन बोतलों में क्यों संगरहित करते हैं यानि कि क्लोरो फार्म को गहरे रंगीन बोतलों में क्यों रखा जाता है तो मैंने आपको क्लोरो फार्म का एक अलग से वीडियो बना दिया है जिसमें मैंने आपको क्लोरोफार्म के बारे में पूरी जानकारी दी है कि क्लोरोफार्म क्या है इसका सूत्र क्या होता है इससे क्या हान है क्या लाब है तो इन सब को अगर आपको जानना है तो मेरे उस वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि क्लोरोफार्म जिसे कहते हैं ट्राई क्लोरोमेथेन और जिसका फार्मूला होता है C-H-C-L-3 को हम गहरी रंगीन बोतलों में क्यों रखते हैं बाहर क्यों नहीं रखते हैं तो देखिए इसका एक सिंपल सा फंडा है मैं आपको इसमें रियक्षन करके भी बताऊंगा कि ये प्रकास की उपस्थिती में रियक्षन करके कौन सी विसायली गयस बनाती है ठीक है तो चलिए देखते हैं लोग तो सिंपली देखिए आप लोग ये एंसर इसका कि क्लोरोफ इसी लिए क्लोरोफाम को हम लोग गहरी रंगीन बोतलों में रखते हैं अब हम लोग रियक्सन देखेंगे तो आपको समझ में आया कि क्लोरोफाम को अगर हम बाहर दख देंगे तो वह परकास की उपस्तिति में वायोमडलिया आक्सीजन के साथ अफक्रिया कर देती है और आ का एसी होता है तो सबसे पहले हमें क्या लेना है बच्चों क्लोरोफार्म चल 3 ठीक है और प्लस यह आकशीजन के साथ तो आकशीजन को हम लोग लेंगे हाफ ओ टू हाफ ओ अटू का मतलब हुआ अकशीजन का एक अडू ठीक है जिसे हाफ ओटू है इसका मदलब एक oxygen है अब देखिए ये क्या करेगा बच्चों तो बीच में हम लोग लगाते हैं गिप्स आउट और ये प्रकास की उपस्थिती में प्रकास यहाँ पर प्रकास light की उपस्थिती में अफकिरिया करके बना लेती है क्या बच्चों COCl2 और प्लस HCl देखिए बहुत ही सिंपल सा है ये क्लोरोफार्म है ठीक है ये oxygen के साथ प्रकास की उपस्थिती में अफकिरिया कर चुकी है और बना चुकी है क्या Fasgene और Hydrochloric Acid तो यही है आपका reaction तो चलिए हम इसका नाम लिग देते हैं कि इसका नाम क्या होगा तो इसमें जो आपका है CHCl3 ये ठीक है इसका नाम होगा बच्चो क्लोरोफार्म क्लोरोफार्म तो अभी आप लोग समझते चलिए थोड़ा सा भी और वीडियो है और इसके बाद ये है oxygen ये तो आप लोग जानते हैं oxygen और बच्चों ये है COCL2 जो है ये है फास जीन फास जीन और फास फीन में अंतर है ठीक है ये है फास जीन और ये अच्सियल हाइडरो क्लोरी के एसिड तो ये आप लोग समझ गए होंगे कि क्लोरोफार्म को जब परकास की उपस्तिती में अगर हम oxygen में छोड़ देंगे तो ये फास जीन गयस में बदल जाएगी और HCL निकलेगा ठीक है इसलिए हम लोग क्लोरोफार्म को रंगीन बोतलों में रखते हैं ठीक है तो simple से आप लोग समझ गयोंगे कि परकास से बचाने के लिए हम लोग क्लोरोफार्म को गहरे रंगीन बोतलों में रखते हैं तो ये था आपका ये reason और ये question चलिए एक बार देखते हैं पुना कि क्लोरोफार्म ट्राइक्लोरोमेथेन को गहरे रंगीन बोतलों में रखते हैं क्यों तो इसका एंस्वर है परकाश से बचाने के लिए चोटा सा जयन सोरा और अगर हम लोग डिस्क्राइब करें से तो कलूरोफार्म क्या करता है परकाश की उपस्थिती में और वायमंडल में आक्सिजन पाये जाता है आप लोग जानते हैं ठीक है तो आक्सिजन से आक्सिकरित होकर बहुत ही बिसायली गयस फासजीन बना लेती है फासजीन एक बिसायली गयस है ठीक है कैसे यह है कलोरोफाम यह है ऑक्सीजन अफकिरिया किया इसने C, C, O, O और C, L, 2 ठीक है बना लिया और H, C, L बना लिया इसको आप लोग बाइलेंस कर सकते हैं C है एक, C यहाँ पर भी एक है यह O, 2 है हाफ, तो हाफ O, 2 का मतलब हुआ बच्चो एक ऑक्सीजन तो यह एक ऑक्सीजन हो गया और C, L, 3 है तो C, L, 2 यहाँ आ गया एक C, L बचा उसको हमने यहाँ रख दिया और हाइडरोजन एक है, हाइडरोजन यहाँ पर ठीक है तो यह जो है क्लोरोफार्म O, 2 की उपस्थिती में प्रकास की उपस्थिती में आपक्सीजन के साथ अफक्रिया करके फास जीन गयस बना लेती है जो की बहुत ही बिसाली है तो आसा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा कि यह क्या कारण था कि क्लोरोफार्म को रंगीन बोतलों में रखते हैं तो हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपकेस साथ तो वीडियो पर अगर चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो पसंद आया हो लाइक कर दीजिए और जिन्हें वीडियो की ज़रूरत है आपके फ्रेंड को उनको भी सेयर कर दीजिए ठीक है तो थैंक यू एंड हम मिलेंगे एक नए वीडियो में तैयारी करते रही है लगातार थैंक यू